हेलो तो हमारा आज का टॉपिक है प्रोपोर्शन प्रोपोर्शन सीखने से पहले आपको रेशियो आना ज़रूरी है, ठीक है? तो रेशियो की क्लास इससे पहले मैंने ली थी और अब मैंने आपको बताया था कि रेशियो क्या होता है। जब हम किसी भी दो क्वांटिटीज़ जो एक तरीके की होती हैं, उनको कंपेयर करते हैं, उनकी तुलना करते हैं, उसको हम रेशियो कहते हैं। ठीक है? और रेशियो जो है किस मेजर से निकलता है? डिवाइड के मेजर से निकलता है, ठीक है? अब हम पढ़ेंगे कि प्रोपोर्शन क्या होता है। तो प्रोपोर्शन क्या होता है? जिसमें हम दो रेशियो लेते हैं और वो रेशियो क्या होते हैं? इक्वल होते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रोपोर्शन। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक रेशियो लिया, एग्जाम्पल लेते हैं, मैंने सपोज एक रेशियो लिया टू बाय एट, ओके, तो आपका रेशियो क्या हो जाता है? टू रेशियो एट, यही हो गया, ठीक है। और दूसरा मैंने रेशियो ले लिया आपका फोर बाय सिक्सटीन, ठीक है, तो दूसरा रेशियो हो गया हमारा फोर रेशियो सिक्सटीन। हमें ये पता लगाना है कि ये जो दो रेशियो हैं क्या ये प्रोपोर्शन में है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमें ये रेशियो दिया गया है उसको डिवाइड में लिखेंगे, तो जो मैंने पहले लिखा हुआ था उसकी फॉर्म में हम करेंगे। हमने इसे कैंसिल किया, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो हमारे पास आ गया वन रेशियो फोर। अगर हम इसको देखते हैं तो हमारे पास आ गया फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो मतलब ये भी क्या आ गया वन रेशियो फोर। इसका मतलब हमारा आंसर क्या है, आ, मतलब जो हमारे दोनों प्रोपोर्शन हैं, सॉरी दोनों रेशियो हैं वो क्या है, इक्वल हैं। तो इसी को हम कहते हैं प्रोपोर्शन, इसी को हम कहते हैं प्रोपोर्शन। जब हम दो रेशियोज लेते हैं और वो दोनों रेशियोज क्या होते हैं, एक दूसरे के इक्वल होते हैं, तो हम उन दो रेशियोज को कहते हैं प्रोपोर्शन। इसलिए हमारी इसकी डेफिनेशन है an equality of two ratios is called as proportion. Okay, proportion का सिंबल क्या है आपके, आपका रेशियो का सिंबल क्या था, एक बार डॉट कॉलन, ठीक है, और जो प्रोपोर्शन है उसका सिंबल क्या हो जाएगा आपका डबल कॉलन, ठीक है। अब हम जो समझेंगे कि इसमें मैंने आपको क्या बताया, आपका सिंबल मैंने बता दिया, प्रोपोर्शन क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया। अब जिस तरीके से हमने रेशियो में पढ़ा था, एक फर्स्ट टर्म होती थी, एक सेकेंड टर्म होती थी। जो फर्स्ट टर्म होती थी उसको हम बोलते थे एंटीसीडेंट, और जो सेकेंड टर्म होती थी उसको हम बोलते थे कॉन्सिक्वेंट। I हो I hope कि आपको ये सब याद आ रहा हो, ठीक है। तो उसी तरीके से जो आपका प्रोपोर्शन होता है उसमें कितनी टर्म्स हो गई, टोटल फोर टर्म्स, राइट, क्योंकि यहाँ पे देखो वन टू थ्री और फोर, यही मैंने आपका एग्जाम्पल लिया था। तो इसी को मैं आपको वेरिएबल की फॉर्म में समझा रही हूँ। तो हमारी जो ये हो गई फर्स्ट टर्म, ये सारी क्या होती हैं टर्म्स, इसमें ये वाली टर्म क्या हो गई first term, second term, third term और ये हो गई फोर्थ टर्म, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे मार्क कर रखा है रेड पेन से, मैंने जिसको इस तरीके से मार्क कर रखा है, इसको और इसको, मतलब फर्स्ट और फोर्थ टर्म्स क्या कही जाती हैं, एक्सट्रीम्स, और जो आपकी सेकेंड टर्म है जिसमें मैंने ये दोनों मार्क लगा रखे हैं, ठीक है, सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म आपकी क्या कही जाती है, मीन्स, ठीक है। एक्सट्रीम का मतलब होता है किनारे पे, मीन्स का मतलब होता है बीच में। तो इससे आपको याद हो जाना चाहिए कि जो आपकी फर्स्ट और फोर्थ टर्म्स हैं उन्हें हम एक्सट्रीम्स कहते हैं और सेकंड और थर्ड टर्म को हम क्या कहते हैं, मीन्स कहते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, प्रोपोर्शन हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। प्रोपोर्शन का एक सिंपल सा फॉर्मूला है कि अगर आप अपने जो भी दोनों एक्सट्रीम्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, और जो दोनों मीन्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दें तो आपका क्या निकल जाएगा, अगर आंसर सेम आता है तो आपका ये जो जो आपको दिया हुए हैं नंबर्स, जो टर्म्स दिए हैं वो प्रोपोर्शन में है, नहीं तो नहीं है। पहले आपको ये चीज़ बहुत ध्यान से समझनी होगी कि ये आपकी फर्स्ट टर्म है, ये सेकेंड टर्म होती है, मतलब फर्स्ट रेशियो की जो टर्म्स हो गई वो हो गई ए फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म। उसके बाद जो सेकेंड रेशियो है, क्योंकि ये तो रेशियो ही है, दो रेशियो है ना, एक ये रेशियो है, एक ये रेशियो है, बीच में आपका प्रोपोर्शन का सिंबल है, ठीक है। अगर ये दोनों इक्वल होंगे वैल्यूज इनकी तो इसका मतलब ये क्या हो गए, प्रोपोर्शन में होंगे। अगर नहीं होंगी इक्वल वैल्यूज तो इसका मतलब प्रोपोर्शन में नहीं होगी, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया, प्रोपोर्शन निकालने के लिए, ये पता लगाने के लिए कि हमारा जो भी टर्म्स आपको दी गई हैं वो प्रोपोर्शन में है या नहीं है, उसके लिए आपको सिंपल सही करना है कि जो एक्सट्रीम्स हैं उनका प्रोडक्ट कर दीजिए, इक्वल का सिंबल लगाइए और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स कर दीजिए। तो इसको हम करके देखते हैं। सबसे पहले मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया था, इसी को हम सॉल्व करते हैं एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट टर्म हो गया, ये सेकेंड टर्म, ये थर्ड टर्म और ये फोर्थ टर्म, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आपको फॉर्मूला क्या है, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स। एक्सट्रीम मतलब किनारे पे क्या क्या है, ये दोनों, तो इन दोनों का हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। तो हमने लिखा यस, तो अब हमने लिख दिया टू इंटू सिक्सटीन, जो कि क्या हो गया आपका प्रोडक्ट ऑफ आपका एक्सट्रीम हो गया। अब हम लेंगे प्रोडक्ट ऑफ मीन, जो कि क्या क्या था आपका, फोर इंटू एक सेकेंड, आपका प्रोडक्ट ऑफ मीन्स था एट इंटू फोर, ठीक है। तो फोर मल्टीप्लाई एट, ठीक है। अब सिक्सटीन टू जा thirty two equal to eight four जा थर्टी टू, इसका मतलब ये दोनों किसमें आ गए आपके, आपके दोनों इक्वल आ गए, इसका मतलब ये दोनों किसमें थे, प्रोपोर्शन में थे। ऐसे हम क्या फाइंड आउट करते हैं, आपका प्रोपोर्शन फाइंड आउट करते हैं। एक क्वेश्चन आपकी बुक में से ले लेते हैं। यस, तो बुक का क्वेश्चन है आपका कि आपको चेक करना है question number six eight point two का। क्या क्वेश्चन है, which of the following are in proportion. तो हम पहले फर्स्ट ले लेते हैं seven comma two comma forty two comma eleven. अब इधर देखिए इसको, हमारा क्वेश्चन है मतलब फर्स्ट टर्म कितनी हो गई सेवन, सेकेंड टर्म आपकी टू, थर्ड टर्म फोर्टी टू और फोर्थ टर्म इलेवन। तो आपको क्या करना है, जो किनारे की वैल्यूज़ होती हैं उन्हें क्या बोलते हैं, एक्सट्रीम्स, और जो बीच की वैल्यूज़ हैं उनको क्या बोलते हैं, मीन्स। तो इन दोनों का क्या करेंगे, प्रोडक्ट, और जो आपके दोनों एक्सट्रीम है उनका प्रोडक्ट करेंगे। तो हम पहले फॉर्मूला लिख देंगे, प्रोडक्ट ऑफ किस किस का प्रोडक्ट कर रहे हैं, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स equal to product of means ठीक है, ये लिख दिया। अब नेक्स्ट प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम मतलब सेवन मल्टीप्लाई इलेवन इक्वल का साइन, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ मीन्स मतलब प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, तो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स मतलब टू इंटू फोर्टी टू। अब इसको सॉल्व करते हैं, सेवन इंटू इलेवन करा कितना आ गया, सेवेंटी सेवन इक्वल टू, अब आपने फोर्टी टू की मल्टीप्लाई टू से करी तो टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, क्या ये दोनों इक्वल हैं? नहीं है, तो हम इसमें इक्वल का सिंबल नहीं लगाएँगे, ठीक है। तो हम कैसा सिंबल आएँगे, नॉट इक्वल टू का। ये सिंबल किसका है, नॉट इक्वल टू। तो हम क्या लिखेंगे, जो आपके टर्म्स थी सेवन, टू, फोर्टी टू और eleven are not in proportion. जो आपका इक्वल आ जाएगा उसको क्या लिखेंगे, आर इन प्रोपोर्शन, ठीक है, ओके। अब इसका आप क्वेश्चन नंबर सिक्स में आ, करेंगे फिफ्थ और सिक्स्थ और थर्ड, ये तीन क्वेश्चंस आप करेंगे ताकि आपको ईजिली आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट हम ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, क्या लिखा है, fill the missing number in the following ratios. अब ये भी निकालने के लिए हम यही चीज़ यूज़ करेंगे, यही फंडा किस तरीके का, हमने लिखा थर्टी सिक्स रेशियो आपका ब्लैंक दिया है equal to eighty four ratio one zero five. आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिया है, इसका मतलब ये हो गई आपकी, आपको पहले ये पहचानना है क्या फर्स्ट टर्म है, क्या सेकंड, क्या थर्ड और क्या फोर्थ, ठीक है। तो सबसे पहले ये फर्स्ट टर्म हो गई, ये सेकंड टर्म आपको फाइंड आउट करनी है, ये थर्ड हो गई और ये फोर्थ हो गई। फॉर्मूला क्या था कि भाई जो प्रोडक्ट किसका करना है हमें, एक्सट्रीम का, एक्सट्रीम कौन कौन से हो गए, ये दोनों, और जो मीन्स है उनका मल्टीप्लाई करना है। तो अब हम क्या करेंगे, पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, product of, product of extremes equal to product of means, ठीक है। अब प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स में एक्सट्रीम क्या हो गए, thirty six multiply one zero five equal to product of means मतलब आपका ब्लैंक जिसमें आपकी वैल्यू आएगी मल्टीप्लाई एटी फोर। वैल्यू किसकी निकालनी है, ब्लैंक की, तो इसका मतलब एटी फोर किसमें आ जाएगा आपका, डिवाइड में आ जाएगा। तो thirty six into one zero five divided by eighty four equal to blank. अब आपको देखना है कि किस किस चीज़ से कैंसिल हो जाएगा, दोनों के दोनों टू से कैंसिल हो सकते हैं, ठीक है, और सिक्स से भी हो सकते हैं। तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, यहाँ पे आपने करा सिक्स वन जा सिक्स, ठीक है, और फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो फोर्टीन सिक्स से कितना होता है, एटी फोर। अब आप देखो क्या ये दोनों एक ही टेबल में आते हैं, यस, कौन सी टेबल में, सेवन की टेबल में, सेवन टू जा फोर्टीन और फिफ्टीन सेवन जा वन हंड्रेड फाइव, ठीक है। क्या अभी भी कोई चीज़ कैंसिल हो रही है, यस, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो फिफ्टीन थ्री जा कितना आ गया, फोर्टी फाइव। इसका मतलब आपका आंसर कितना आ गया, फोर्टी फाइव। इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। इसमें मैं आपको एक और बता देती हूँ, कहीं आप उसका पैटर्न देख के डर ना जाओ इसलिए। तो थर्ड वाला मैं आपको सॉल्व करके दिखा रही हूँ। थर्ड वाला आपका क्वेश्चन है five by eight equal to blank by sixty four, ठीक है। तो आप इसको क्या करेंगे, जब आपको ऐसे दिया हुआ है तो आपको क्या करना है? फाइव की मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर से और एट की मल्टीप्लाई इससे, ठीक है? इसका मतलब क्या था कि आपको इस तरीके से फाइव बाई एट मतलब five ratio eight equal to blank ratio sixty four. तो अब मैंने क्या कहा? प्रोडक्ट ऑफ़ एक्सट्रीम, देखो अभी भी मैंने सिंबल इसी तरीके से लगाया था, ठीक है ना? तो प्रोडक्ट ऑफ़ एक्सट्रीम क्या हो गया? फाइव मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर और प्रोडक्ट ऑफ़ मीन क्या हो गया? एट मल्टीप्लाई ब्लैंक। वैल्यू किसकी निकालनी है? ब्लैंक की। तो हम यहाँ पे लिखेंगे five multiply sixty four, eight blank के किस रिलेशन में? मल्टीप्लाई में, किसमें आ जाएगा? डिवाइड में। तो अब एट यहाँ पे मूव कर चुका है, हमें ब्लैंक की वैल्यू निकालनी है। सॉल्व करते हैं, एट वन जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो एट फाइव जा फोर्टी। ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। ईजी है, इसके आप सारे क्वेश्चंस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम अब अटेम्प्ट करेंगे और सीखेंगे वो है क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें लिखा है कि कौन सा रेशियो लार्जर है। मतलब ये जो आपको दो रेशियो दिए गए हैं इनमें से कौन सा रेशियो बड़ा है। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट करेंगे। पहला जो आपका रेशियो है वो है फोर रेशियो सेवन और जो आपका दूसरा रेशियो है वो है एट रेशियो टेन, ठीक है। सबसे पहले रेशियो दिया गया है तो ऑब्वियसली रेशियो को हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं फोर बाई सेवन और दूसरा क्या हो गया एट बाई टेन। अब आप एक बार बताओ, आपको फ्रैक्शन सॉल्व करना आता है ना, किस तरीके से करेंगे, क्योंकि दोनों डेनोमिनेटर एक जैसे नहीं है। तो सबसे पहले आप क्या लेंगे, एलसीएम। एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा आपका, सेवन टेन जा सेवेंटी, ठीक है। आपका एलसीएम आ गया ना सेवेंटी, क्योंकि सेवन हमारा प्राइम नंबर था, ठीक है, तो इसलिए आपका एलसीएम कितना आ गया, सेवेंटी आ गया। अब आपको इसको कन्वर्ट करना है, ये हो गया फोर बाई सेवन और दूसरा नंबर हो गया eight by ten. Four by seven मतलब आपका जो एलसीएम बन चुका है कितना बन चुका है, सेवेंटी, तो मतलब आपका डेनोमिनेटर कितना है, सेवेंटी। अब आपने सेवन से कितने टाइम्स किया होगा कि सेवेंटी आ जाए, तो टेन टाइम्स, तो फोर टेन जा फोर्टी। नेक्स्ट आ जाइए, टेन से कितने टाइम्स करें कि सेवेंटी आ जाए, सेवन टाइम्स, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। अब आप इजीली कंपेयर कर सकते हो कि कौन सा रेशियो बड़ा है। एक रेशियो है फोर्टी बाई सेवेंटी और आपका दूसरा रेशियो है फिफ्टी सिक्स बाई सेवेंटी। अब आप ये देखो कि दोनों डेनोमिनेटर सेम है तो आपका छोटा नंबर मतलब लार्ज नंबर कौन सा है, आपको ये पूछा था ना कौन सा रेशियो लार्ज है, तो आपका ये वाला रेशियो क्या है, बड़ा है। अब ये किसका पॉइंट था, एट बाई टेन का, तो आप लिखेंगे eight by ten is larger, ठीक है। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, आपको बस रेशियो को पहले इस फॉर्म में लिखना है, फ्रैक्शन की फॉर्म में, और फ्रैक्शन की फॉर्म में तो उसके बाद तो आपको पता ही है किस तरीके से आप फ्रैक्शन सॉल्व करते हो, उसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन नंबर टू में आप करेंगे question number five and question number six, ठीक है। अब एक क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट टर्म दी है, second and third term of a proportion are six ten and twenty four respectively, find the term. मतलब आपको एक प्रोपोर्शन में तीन टर्म दिए हैं और टोटल कितनी टर्म टर्म्स होती हैं? चार। तो वन टू थ्री टर्म्स दिए हैं। पूछता है फाइंड द फोर्थ टर्म तो आपको फोर्थ टर्म निकालनी है। तो हम लिखेंगे फटाफट फ़र्स्ट टर्म सेकंड टर्म और थर्ड टर्म तो फ़र्स्ट टर्म आपको दिए, हम कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं? सेवन फ़र्स्ट टर्म दी आपको six second term ten then twenty four और आपकी जो लास्ट टर्म है वो हमको नहीं पता। तो we have put a question mark here ठीक है? तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर लिख दिया सिक्स टेन ट्वेंटी फोर अब आपको बोला ये फोर्थ टर्म फाइंड आउट करो तो हम क्या कर लेते हैं? लेट कर लेते हैं। लेट फोर्थ टर्म जो आपकी फोर्थ टर्म है, उसको हम क्या लेट कर लेते हैं? बी एक्स ठीक है? एक्स लेट कर लिया। अब आप एक चीज़ देखो। मैंने आपको क्या बताया था किस तरीके से निकालेंगे सबसे पहले? अब आपके पास हो गया सिक्स टेन ट्वेंटी फोर और फोर टर्म की जगह हमने क्या लिख दिया? एक्स फॉर्मूला क्या था? Product of product of extremes equal to product of means ठीक है? अब इसको आप लिख लीजिए। प्रोडक्ट ऑफ़ एक्सट्रीम मतलब इन दोनों की मल्टीप्लाई तो हमने लिखा सिक्स मल्टीप्लाई टेन जो क्वेश्चन कहता है और जो हमारे हमारे पास फॉर्मूला है, बस उसमें पुट करना होता है वैल्यू और कुछ नहीं। इक्वल का साइन है इक्वल का साइन लिख दिया। प्रोडक्ट ऑफ़ मीन्स मतलब टेन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर ठीक है? अब क्या हो जाएगा? हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? ओके सिक्स इंटू एक्स था, यहाँ पे मैंने गलती से टेन लिख दिया, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ़ एक्सट्रीम मतलब सिक्स इंटू एक्स तो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? फोर टर्म की, जिसको हमने क्या लेट किया है? एक्स तो हमने लिखा टेन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर ये हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है एक्स को हमने यही रहने दिया। सिक्स को हम क्या करेंगे? मूव करेंगे, ये मल्टीप्लाई में किसमें चले जाएगा? डिवाइड में। सिक्स वन जा सिक्स सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? टेन फोर जा फोर्टी ठीक है? तो इसका मतलब देयरफॉर जो आपकी फोर्थ टर्म है वो कितनी हो गई है? वो हो गई आपकी forty. Fourth term is equal to forty. ठीक है? एक लास्ट कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद आप इस एक्सरसाइज के जितने क्वेश्चन हैं उनको अटेम्प्ट करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा कॉन्सेप्ट है बेटा वो है कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। कंटिन्यूड प्रोपोर्शन का मतलब होता है कि जो भी आपको, जब आपको टर्म्स दी गई हैं तो जैसे हमारे पास यहाँ पे कितनी टर्म थी? चार, जैसे सिक्स, टेन, ट्वेंटी फोर और लास्ट हमने निकाली थी फोर्टीन, तो चार टर्म थी। तो इसमें क्या होता है कंटिन्यूड प्रोपोर्शन की केस में कि जैसे सिक्स है first term, second term ten है और थर्ड टर्म ट्वेंटी फोर है। जब सेकेंड टर्म ही अपने आप को रिपीट कर दे, मतलब ट्वेंटी फोर की जगह यहाँ पर भी टेन होता और फिर फोर्टी होता, तो इस चीज़ को हम बोलते हैं कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। मतलब आपके पास ए होता, बी होता, उसके बाद यही बी दोबारा रिपीट होता, इस तरीके को हम बोलते हैं कंटिन्यूड प्रोपोर्शन। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? A by B equal to आप क्या लिखेंगे? बी बाय सी। जब आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ मीन्स करेंगे तो कितने आए? बी कितना है? एक और दो, तो इसका मतलब पावर कितनी लग गई? टू, और यहाँ पे क्या आ जाएगा? ए मल्टीप्लाई सी। तो product of means is equal to product of extremes. तो ये आपका होता है कंटिन्यूड प्रोपोर्शन।
ठीक है? ओके, ये कॉन्सेप्ट समझ लिया आपने। अब आपको क्या करना है, आपको जो भी उस एक्सरसाइज में क्वेश्चन है 8.2 में, वो आपको खुद सॉल्व करनी है। ठीक है, जो नहीं आएगा आप मुझसे पूछ लीजिएगा। Okay, bye.